What's up my YouTube family, welcome back to another video of PRHD दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ गया हैं MV की तरप से आने वाला ये Glister Multi Action Toothpaste दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके Pros and Cons के बारे में साथ में बात करेंगे कि ये 270 रुपीज आप जो इसके लिए Pay कर रहे हैं वो Worth It है या नहीं दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कुछ अच्छी चीज़ों के बारे में तो अगर आप परिशान है Teeth Whitening को लेकर और उसके लिए आपको Dentist के पास जाना पड़ता है Regular Basis पे या फिर Regular आपको Change करना पड़ता है अपना Toothpaste तो ये प्रोड़क्ट आपके लिए है दोस्तो ये प्रोड़क्ट काफी अच्छे से आपके Teeth को Clean करता है काफी सेफली क्लीन करता है और इसका Main Key Specification है Teeth Whitening और दोस्तो ये सारे Specifications दिए गये हैं ये सारे के लिए नहीं बनाएए दोस्तो ये इसका जो Main Key Feature है वो है Teeth Whitening तो दोस्तो आप बात करते हैं इसके कुछ बुरी बातों के बारे में तो ये प्रोड़क्ट आता है Amway की तरब से जिसे ढूनना अपने में एक क्राफी difficult task है ये जल्दी सूपर मार्केट्स में अवलेबल नहीं होता कुछ specific distributor होते हैं या फिर छोटे swaps होते हैं जहां आपको ये प्रोड़क्ट एवलेबल होता है तो ये काफी बड़ा drawback है इस product का second drawback की बात करें तो ये आपके cavity issue को बिल्कुल भी solve नहीं करता अगर आप चाहते हैं एक ऐसा toothpaste जो आपके cavity issue को solve करें तो ये product आपके लिए नहीं है और दोस्तो freshness की बात करें तो अगर आप चाहते हैं कि एक ऐसा toothpaste आप purchase करें जो आपको morning में काफी freshness आपको provide करें तो ये toothpaste उसके लिए भी अच्छा नहीं है इसका taste बिल्कुल भी basic कोलगेट टाइप का है इसमें आपको कोई भी अच्छा एक freshness वाला टेस्ट नहीं मिलता तो दोस्तो आप बात करते हैं इसके packaging की तो देख सकते हैं कुछ इस तरह के cardboard pack में ये हमें provide हुआ है उपर के side में glitter की branding की गई है इस side में amway की branding आपको देखने को मिल जाएगी साथ में factory detail के साथ साथ customer care number email id और काफी सारे information दिए गए है उपर के side में ingredients दिए गए हैं आप चाहें तो इससे screenshot लेकर पढ़ सकते हैं दोस्तो net contents की बात करें तो net content है 190 ग्राम पर यह आपको काफी सारे net contents में available है आप अपने choice के हिसाब से purchase कर सकते हैं दोस्तों MRP की बात करें तो MRP है इस वाले product का 270 रुपीज और साथ में आपको packaging date के साथ साथ lot number और काफी सारे information दिए गए हैं तो चलिए open करते हैं इस pack को और देखने ही कैसा है यह product तो simply हम कुछ इस तरह से इस open कर लेंगे तो दोस्तों कुछ इस तरह का toothpaste हमें अंदर के side में provide होता है इसमें आपको glitter की branding देखने को मिल जाएगी साथ में multi action toothpaste की branding की गई है pricing थोड़ा सा हाई लगा मुझे 270 के like नहीं है पर आपको teeth whitening का problem का solve करना है तो यह toothpaste आपके लिए best है आपको cavity issue solve करना है तो यह toothpaste आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है मैं recommend नहीं करूंगा तो यही था आज का वीडियो अमीद आपको यह वीडियो पसंद आया पसंद आया तो like करे कमेंट करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चानल को मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए प्रोड़क्ट यह साथ तब तही देखते रहे है यह प्रोड़क्ट वीच डी चानल थैंक यू आप करेंगो हिसल आपको यह वीडियो तब करेंगी है